और यहां पर मैं लगभग एक से डेड़ सेकेंड के बीच में तीन बंदे पेल देता हूँ और बढ़िया बात यह यार मुझे पता भी नी था उपर बंदे बैटे हैं तो भाई लो कैसे हूँ तो यार वेलकम दी बैग बैग दी वेलकम और स्वागत आपका एक भी राण न्यूग गलत सीन से भरे पड़े गलत केंपिंग से भरे पड़े पपजी दो मॉइल कीम प्रे वीडियो में और यह मैच खेलते टैम यार ऐसा लग रहा था कोई पैसो का टूर्णामेंट खेल लाओ मैं हाँ मतलब बंदे वहिया हिलके नहीं दे रहे हैं डेट की तरह बैठे पड़े एक जगा पे और मैं सोच रहे हैं अब से मैं रूजोक के आलावा कहीं पी भी न जाओं अब तो रूजोक से भी भरूसा उठने लग गया है एक बंदा सामने उड़ते वे दिखा मुझे और पूरा रूजोक खाली है पूरा रूजोक खेर यहां पे मैं आता हूं लेकिन पता चलता है इ होँ सोबी तो उपर से आ रहे लेकिन यह बंदा बहुत ही खतरनाक होता है और यह बंदा जो मेरे लेफट में आ गया अजयानक से कहां से भाई चलांग लगाते हैं फुटिश्टेप पहले उपर से आ रहे थे अजानक से बंदा लेफ्ट में खड़ा है बहुत भड़ गई थी एक टाइम के लिए खैर उसका टीमेट भी इधर आता है दोनों को पेल दिया दोनों पे सस्ती लूट बतलब रोजोक आये हैं यार क्या चाहि होगी फैर जो भी यो आगे सकूल में भी बंदे बैठे होते हैं और दिखता है मुझे एक बंदा उपन में भगते हुए अब देखो इस बंदे को मैं उपन में नोक करता हूँ ठीक है नजाने क्या कर रहा था ये ये बोट पेलने आया था या साप बनने आया था यार हमें कद्दू भी नहीं पता मुझे इतना पता है बहुत जोड से लालस लगी है बुक की पेलना ही पड़ेगा गुसके और मेरी गनों की हला देखो एक है M16 जो की ठीक ठाक गन है लिकन उसमें सिर्फ 16 गूली है और दूसरी गन को गन बोलते वे भी सरम टैप आती है मुझे और जिस हिसाब से ये बंदे इधर उदर भगरे न यार मैं समझाता हूँ वो बंदा जिसे नोक किया था वो रिवाइब हो चुका है तो करना कहा है यार गने कितनी भी सस्ती हो गोल या जितनी भी बची हो रस तो करना ही पड़ेगा ये दो धाई किल से क्या होगा जिन्दगी में अब एक बंदे को मैं नोक करता हूँ जोस डबल हो जाता है और ये देखो क्यो मैं इस गन को सस्ती बोलता हूँ अब मैं मानतो यार मेरा सप्रे भी सस्ता था लेकिन अगर UMP के अलावा कोई भी और डंग की गन उती न वो बंदा सो परतीसात नोखो जाता खैर अब दिक्कत की बात नहीं क्योंकि यार आखिर कार एक डंग की गन मिली है एक एम मिल गई है भाई को तो करना गया है उस बंदे को पकड़ने के लिए रखाऊं जो UMP के सस्ते सप्रे से बज़ गया था और हमारे भाई यहीं कहीं बैठे पड़े हैं फुटी स्टेप आने भाई के और देखो मैं सामने की तरफ देखता हूं क्योंकि सामने एक और बंदा था इनका लेकिन वो बंदा क्या करता है गाड़ी लेके गायब हो जाता है यहांसे ठीक है और वो वही बंदा है जिसको मैंने सबसे पहले नौक किया था सकूल की साइड तो भाई नौक हुए भाई को रिवाइव दिया उनके टीमेट्स ने जान की बाजी पे खिलके उस भाई के टीमेट्स ने रिवाइव दिया उसे और उसके बाद सारे टीमेट्स ठिल गए लेकिन भाई बचके निकल लिये मतलब बंदे ने सोचा भी नहीं कि यार बदला ले लू या कोशिस कर लू बचानी की बाइक उठाई और गयब लेकिन हम इतने धीट हैं वैसे ये जो भी हुआ तुक्के में होगा लेकिन उस बंदे को पकड़ के पेलेंगे खैर फिलाल मैं भगरा हुता हूँ गाड़ी लेनी के लिए लेकिन उतने में ही एक गाड़ी सामने आ जाती है और इस गेम को अचानक से क्या हो गया है यार मेरे समझ के पार है खासकर ये वाला सीजन भाई हर कोई बंदा हर कोई बहुत ज़्यादा सेफ के लाई जैसे इस भाई कोई देख लो जिसे अभी नोक्या ना जाने कहां वो उतरा होगा भाई गाड़ी लाता है गाड़ी रोकता है वहाँ पे और पता नहीं क्या ही कर रहोता है भाई के अपने ही सीन होते है खेर जो भी हो हम भी ठीटे यार मतला बंदे एक जगा नी आएंगे तो कोई दिक्कत नी जगा जगा जाके पेलेंगे और जैसा कि मैं क्या ही राता यार वो बंदा जो बचके भगा उसे पकड़ के ज़रूर पेलेंगे तो देखो क्या सीन होते हैं याँ पे और जिस बंदे को अभी अभी उजी से पेला न ये वही बंदा है जिसको मैंने सकूल के सामने पेला था और ये वही बंदा है जो सामने से बाइक लेके भग गया था मतलब भाई रोजोग उतरे रोजोग भी नहीं यार सकूल उतरे सकूल के बाद लड़ाई हुई भगे वाँ से और सेभरनी पहुँच गए और भाई की किस्मत इतनी खराब हम वहाँ पे भी पहुँच गए डिरॉप लेने गया था बंदा सामने मिल गया कैर जो भी हो आगे जाएंगे और आगे जाके ढंग से बंदे भी लेंगे सकॉर्ड सकॉर्ड से लड़ेंगे और एक खतरनाक सकॉर्ड वाइब भी देखने को मिलेगा लेकिन उससे पहले धैड़ पैड़ बात कर लेते हैं हमारे सपॉंसर की तो यार इस एप या फिर वेबसाइट का राम है एक एक्स बैट जिसके मदद से आप कई सारे गेम्स कहल सकते हो इसमें कई सारे मिनी गेम्स कहल सकते हो और e-sports पे बैट बूट लगा सकते हो साथ ही साथ इसमें आपको 7000 रुपे तक का बोनस मिलेगा आपके पहले डिपॉजिट में अगर आप मेरा प्रोमो कोड यूज करते हो जो की कमेंट सेक्शियों में होगा तो हाँ यार अगर आपको इस सब चीज का सोके तो आप इसे ट्राय कर सकते हो इसकी लिंक कमेंट सेक्शियों में होगी बिल्कुल टोप में और यार आखिर कार जाके थोड़ा सा एक्षियों देखने को मिलता है तो दो बंदे नौक कर चुका हूँ और जहां तक मुझे पता है एक और बंदा इनका यहीं कहीं जिन्दा है अब देखो जहां से हमने शुरुवात की थी वहीं पर आके पहुँच गए है दुबारा रुजोग पे उतराता सिर्फ दो किले मिली थी वो भी ढंक से नहीं मिली थी यार उसके बाद दुबारा रुजोग की पहाड़ी पर आता हूँ और एक तीन बंदों की सकॉड मिलती है कैर इन तीनों को पेल दिया और खाता खुल चुका है सकॉड मिलना चालू हो चुकी है और देखो मैं लगभग सारी जगा देख चुका हूँ पोचंकी से भरनी सकूल हर जगा डूंड के आगया बंदों को कद्दू कोई नहीं मिला तो मैं बोलता हूँ क्या पता जोर्ज गए हो बंदे क्या पता गलती से जोर्ज पहुंचे हो बंदे तो जोर्ज का तो पता नहीं लेकिन यार इस घर पे जरूर होते हैं अब अगर आपको याद होगा तो एक का दिन पहले मैंने नेड को चक्मा दे दिया था नेड मेरे मूँ के सामने आया मैंने दर्वाज़ा बंद कर दिया और नेड कहीं और ही निकल लिया और याकरो यार मैंने बोला था नेट बदला जरूर लेगा तो हाँ यही है यही वो मैचे टाइम आ गया है नेट का बदला लेने का मेरे से और यहाँ पे मेरे से नेट अपना हिसाब बराबर कर लेता है अब देखो मैं उस छोटे गराज के अंदर होता हूँ मैं बोलता हूँ यहाँ से कटलो यह लोग नेट 100% गारंटी डालेंगी यहाँ पे तो मैं क्या बोलता हूँ सोचता हूँ इनी के घर पे गुशूँगा मैं धेड़ पेड़ वहाँ से निकलता हूँ हील करता ही वहाँ से भकता हूँ तकी मेरे पे नेट न पटे और मुझे क्या पता है यार जहाँ पे मैं भक रहा हूँ वही रस्ते पे रस्ते पे ही नेट पटा है अब या तो जो बंदा नेट कर रहा है वो भच से खतरनाक 1000 IQ वाला गेम प्ले कर रहा है भाई मतलब रोड पे नेट फेक दिया या तो फिर वही हो रहा है यार जो मुझे लग रहा है नेट बदला ले रहा है मेरे से अपना खैर नेट ने जो भी गलत सीन करने थे कर दिया यार पहले नेट से डेमेज हुआ उसके बाद गंज से नोक हुआ उसके बाद दूसरे नेट ने तो भाई या रस्ते पे ही नोक कर दिया लेकिन अब अंदार आ चुके हैं और अब आराम से समभल के समभल के रस्त करना पड़ेगा और अगर आप मैप में फुटिश्टेप देखोगे ना भाई चार-चार आ रहे हैं चार-चार बंदे बैठे पड़े उसके उपर से तांबे पे सुहागा करने के लिए भाई लोगों ने समोग भी कर दिया है समोग भाईया दिवार के आरपार आ रहा है चट से नीचे समोग दिख रहा है खेर जो भी हो सामने वारे चोटे घर पे मैं ये जलती बोतल पे आग फिक देता हूँ और अब यहाँ पे इस टीम के चारो के चारो बंदे चट पे जा चुके हैं अब देखो यहाँ पे अगर अंधा रस किया न भाई एक ही चीज बनेगी वो है पेटी और ऐसा भी नहीं कि यार नोक वावा देख पाओगे आप अपने आपको और फिर पेटी नहीं भाई जब चार बंदे गोली चलाएंगे न सीधा पेटी ही देखने को मिलेगी और यहाँ पे आर सब कुछ मेरे समझ के बाहर हो जाता है नजाने कौन नेट कर रहा है कौन गोली चला रहा है कौन समोक फेक रहा है और बाहर पे भी कोई बंदा बैठा है वो भी दूसरी सोकौर का क्योंकि चार बंदे तो यहीं उपर पे बैठे हैं तो देखो मैं भी धीरे धीरे रस करूँगा यार धीरता यहाँ पे दिखाई न यहाँ पे सीधा पेटी बनेगी और इतना भटकने के बाद धीरता की वज़े से पेटी बन जा यार बहुत दुखोगा दिल पे धर्दोगा तो करना क्या है धीरे धीरे देखेंगे की सीन क्या होता है पहले तो मैं इंतेजार करता हूँ इनके नीचे रस करने का लेकिन ये भी खतरना के यार इनको भी अपने पॉइंट बहुत ज़्यादा प्यार है तो ये भी रस नी करेंगे और यार ये लोग हजार आइक्यू नेट कर रहे थे तो मैंने सोचा क्या पता मैं डेड़ा इक्यू गेम प्ले कर दूँ साइट से लेकिन कदू कुछ नी होता और यहाँ पर अब मैं थक चुका होता है यार मैं बोलता हूँ एक नेड करूँगा कोई ठीलेगा तो ठीलेगा नहीं तो यार सीधा ही रस करेंगे उपर ओ इतने गए दो दो नौक और यार मैं सच बता रहा हूँ मेरे को विश्वास नहीं हो रहा हूता कि भाई मेरे सस्ते नेड से दो बंदे नोको गए भाई मैं समझ नहीं पा रहा है और यार अब ऐसा फिलिंग टैप आ रहा है कि यार नेड और मेरी दुस्मानी आखिर कार जाके शायद खतम हो चुकी है वैसे मुझे न लगता है यार क्योंकि मेरे नेड सस्ते ही रहेंगे ये जो भी हुआ ये तुके में होता है मेरे साथ खैर जो भी हो मैं अपने टीमेट्स को रिवाइफ दे देता हूँ उपर दो बंदो की पेटी बना दी थी और नीचे पता नहीं कौन सी सोकॉड का बंदा खड़ा था उसकी भी पेटी बना दीनी चाही तो अब टाइम आ गया यार बाकी के दो बंदो को पेलने का उपर जा लेकिन सिर्फ एक घर पे भाई पांच-पांच बंदो की किल मिल गए बहुत ही बड़े आयार सही है कम से कम किल तो बड़े थोड़े खैर अब यार जो श्टैप आगया था अब लग रा था कि भाई हाँ हो सकते हैं वीडियो बन सकती है 20 से जादा किल हो सकते जिन्दगी म और धैड़ पैड जो भी याँ पे लूट पड़ी होती है सारी उठा लेते हैं और देखो बंदे हट से ज़्यादा अलाइव हैं अभी और अगर आपको ऐसा लगा कि यार जो मैंने अभी किया वो गोली की बरबादी है तो यार जो सीन आगे होने वार है न उन्हें देख कि आप बोलो कि यार थोड़ा सा रहम करो गोलियों पे थोड़ा सा और यहां पे मैं लगभग लगभग सो गोली बरबाद करतेता हूं हना वो ठीक है यार चलो गोली बरबाद की कम से कम बंदा तो ठीले बंदा भी ठीलके नहीं देता मैं सोच रहा हो तो वहिया आज तो गाड़ी फाड़ेंगे और हमारे भाई उसका हेलमेट फाड़ देते हैं खेर जो भी हो उसके बाद में आगे रस करूँगा और यार आगे जो होने वाला है ना बहुत ही खतरना कोने वाला है मज़ा टैप आजाएगा देखके तो आगे वाले घरों पे लड़ाई चली होती है करना क्या है और किलका मैं अभी भी बहुत भूका होता हूँ तो उठाता हूँ गाड़ी और देप पटक के मारता हूँ घर पे और यहां पर मैं लगभग एक से डेड़ सेकंड के बीच में तीन बंदे पेल देता हूँ और बढ़िया बात यह है यार मुझे पता भी नहीं था ऊपर बंदे बैठे हैं अब देखो मैप में फुटी स्टैप जरूर दिख रहे थे लेकिन यार मैं अपने ही नसे में आगे वाले बंदों को पेल दा था तो मैं पीछे मुरता हूँ मुझे एक बंदे का पाउँ दिखता है अंदर गुशता हूँ भाई एक बंदा साइड में लेटा है एक बंदा नौक को रखा है तो मैं गोल गोल गुमता हूँ और तीनों बंदों को पेल देता हूँ हाँ एक बंदा पता नहीं किसने नौक करके रखा था उसकी भी किल चुरा दी मैंने और इसी के साथ ये दूसरी सोकाड जो दूसरे घर पे बैटी होती है वो भी साफ हो जाती है तो भाई लोग यार वो एक देट सेकेंड में तीन किल वाली चीज के लिए और ये दो-दो सोकाड को एक साथ पेलने के लिए यार लाइक ठुकना मत बूलना बिलकुल पेल के बीला टैप कर दो और खुसी की बात ये है कि भाई ये जो बाहर बंदे है न इन पे AWM और ग्रोजा भी पड़ी होती है तो इससे जादा क्या चाहिए जिंदगी में किल भी ठीक ठाक हो गई बंदे भी ठीक ठाक बचे हैं और यार गन जितनी महंगी हो सकती हैं उतन तक मुझे पता है और बंदे यहीं से देखने को मिलेंगे और यार AWM उठाइए तो थोड़ी सी थोड़ी सी सस्ती सनाइपिंग भी करनी पड़ेगी तो यहां पर मैं आ गया हूँ और हमारे साथ साथ एक गाड़ी भी आ रही होती है सामने से और गेम के आखिर में आते आते मैं बोटो वाली हरकते करने लगता हूँ ठीक है गोली चलाई गोली चलाई डेमेज दिया और बस वहीं पर रुग गया मैं डेमेज के अलावा कद्दू कुछ नहीं उखाड पाए मैं और उसके उपर से यार बंदे पेलने की बजाए बंद वहीं पर हील बैटल करके बैठे खैर जो भी हो यहाँ पर बचे कुछे बंदे बाकी हैं एक सामने गाड़ी गई है पाहड के पीछे जिसको मैं सिर्फ डेमेज दे पाया और पाहड के पीछे यार लड़ाई भी बीड़ जाती है और अपने पीछे भी बंदे होते हैं जो क कि भक्ते वेज ओनाएंगे तो यार तभी पकड़ लेंगे उन्हें ख्यार एडबलो एम होती है तो मैं निकालता हूँ सकोब खुल के देखता हूँ कि सीन क्या चलने है और अखिरकर एकाड़ बंदे देखने को मिलते हैं और ये बंदा जो पीक कर रहा था ना यार ये बहुत अलग लेवल में खेल ला है हमारे भाई वो टूटी वी दिवार के उपर चड़े हैं उसके उपर से घर के पीछे हैं और वहां से पीक कर रहे हैं खेर जब तक मैं उस बंदे को गलती से हैट सौट पिलता हूं तब तक यहां पहड के पीछे लड़ाई या भीड़ जाती हैं सकोब वगेरा खोल के देखता हूं मैं लेकिन यार वो लोग अपने में लड़ रहे हैं तो देखो पीछे से भी जोन आ रहे तो यार बंदे भी भगते वे आएंगे तो भाई रिवाइब हो गए हूं गयार रस्ते में पकड़ते हैं भाई को और इसी के साथ यार में दो बंदों को तो रोड में भगते वे पकड़ लेता हूं लेकिन उनका आखरी टीमेट उस बेरा उसके अंदर गुसा है साथी साथ पीछे से भी बंदे आ रहे जो पहाड के उपर चड़े वे थे तो देखो दिक्कत यह है गिरे चुनाई बंदे कुछ बंदे जोन से भी ठील जाते हैं तो मैं सोचता हूँ इस बंदे को पकड़ते हैं उसके बाद उस बंदे को देखेंगे जो पहाड के पीछे गाड़ी लेके भगा था तो करना क्या है यार अंदर रसकर देते हैं और इसी के साथ जो भी बंदे रोड के उस पार से भग के आए थे सबको पकड़ लिया गया सबकी पेटी बन गई अब बस एक ही बंदा बाकी है और जहां तक मुझे पता है यार ये वही बंदा है जो गाड़ी भगा के गया था जिसे मैंने बॉटो की तरह डेमिज दिया तो देखो AWM पड़ी है तो क्यों ना गलती से हैट सोट हो जाए अब कुछ लोगों को लगेगा यार ये फ्लिक सकोप था कुछ को लगेगा भाईया ये क्विक सकोप था लेकिन देखो हम सबको सचा ही पता है ये कद्दू भी कोई सकोप नहीं था इसे कहते हैं तुको के पर काम चलाना इसे कहते हैं गलती से हैट सोट और उसी गलती से हैट सोट के साथ यार चिकन चुकान हो जाता है तो बस भाई लोग यार आज की वीडियो में इतने ही बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए जाते जाते वीडियो पे लाइक पेलना मत भूलना बिल्कुल ठोका पीटी गर के नीला टैप कर दो उसे और अगर आप यहाँ पे नए हो तो करो सब्सक्राइब और भी ऐसे गलती से हैट सौट कद्दू सको वगेरा के लिए और वो जो डेड़ सेकेंड में बंदे पे ले आर ऐसे सारे गलत सीन के लिए सब्सक्राइब करना मत बूलना और जाते जाते भाई लोग एक एक्स बैट चेकट आउट करना मत बूलना अगर आपको इस सब चीज का सौक है उसके लिंक कमेंट सेक्सियोन में होगी बिल्कुल टोप में तो आज के वीडियो में इतना है भाई लोग यार बहुत बहुत सुक्रिया वीडियो देखने के लिए कल मिलते हैं बाई बाई